Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो असाइनमेंट फाइल आपकी बनती है वो किस तरीके से आपको बनानी है। देखिए, मेरे पास कुछ असाइनमेंट फाइल्स हैं, जैसे ये समालोचना की फाइल है और ये माइक्रो टीचिंग फाइल है। ये वो फाइल है जो मेरी बच गई थी, मेरे पास एक्स्ट्रा थी। ये टीचर्स डायरी है और ये फिर समालोचना है, ये असाइनमेंट फाइल है। ठीक है, तो ये कुछ फाइल्स हैं हमारे सामने। मैं इन फाइल्स के माध्यम से आपको कुछ समझा पाऊंगा। हालांकि ये फाइल्स लिखी तो नहीं है, ये एक्स्ट्रा थी मेरे पास तो ये प्लेन रखी हुई है। ठीक है, तो इनके माध्यम से हम जान पाएंगे कि किस तरीके से आपको फाइल बनानी है, किस तरीके से आपका ये जो असाइनमेंट है वो बनेगा। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स असाइनमेंट को लेकर के काफ़ी परेशान रहते हैं कि कैसे बनेगा, क्या होगा, क्या करें, है ना। तो इस चीज़ को लेकर के काफ़ी प्रॉब्लम में रहते हैं। तो आज हम बात करेंगे, आपको समझा देंगे पूरी तरीके से कि किस तरीके से आपको अपनी असाइनमेंट फाइल बनानी है। आपको क्वेश्चंस मिले ना मिले, कॉलेज आप जाते हो या ना जाते हो, अगर ये फाइल्स आपको मिल गई हैं तो आप घर बैठ करके अपना इनको कंप्लीट कर लीजिएगा, इतना कोई दिक्कत नहीं रहती है। तो चलिए मैं समझा देता हूँ आपको। जो ये मेरे पास असाइनमेंट फाइल ये है, नहीं ये टीचर्स डायरी है, ये फाइल है असाइनमेंट। देखिए, जैसे मान लीजिए ये फाइल है हमारे सामने, हमें इसको लिखना है, ठीक है। और मान लीजिए हमारा जो पेपर है वो फिलॉसफी का है, फिलॉसफी के अकॉर्डिंग ये फाइल बनेगी हमारी। अब हमको बनानी है, लेकिन हमको क्वेश्चंस कॉलेज से अगर मिल गए हैं तो अच्छी बात है, अगर क्वेश्चंस कॉलेज से नहीं मिल पा रहे हैं तो हम क्या करें। कोई बात नहीं है, आपके पास बुक तो होगी फिलॉसफी की, उस बुक को उठा लीजिए या इजी नोट्स को उठा लीजिए, ठीक है। उसको आप क्या करेंगे, लिखना शुरू करेंगे। पहली बात तो जो ये होता है, यहाँ पे आपको ये पूरा फिल करना है, या हिंदी में इंग्लिश में अपना एड्रेस, है ना, और फिर ये फिल करना है। इसमें आपका हाई स्कूल में क्या डिवीजन रहा है, क्या परसेंटेज रही है, है ना, सब्जेक्ट आपके पास क्या क्या थे, इंटरमीडिएट का ब्यौरा यहाँ पे देना है, बीए बीएससी का देना है, ठीक है। एमए एमएससी का के अकॉर्डिंग अगर आप बीएड कर रहे हैं तो वो डाल दीजिए, वरना इसको आप छोड़ देंगे। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने के बाद उसके बाद फिर आप किस पेज पे कौन सा टॉपिक लिख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे डेट डालेंगे, किस डेट में आपने कौन सा टॉपिक लिखा है उसका पेज नंबर आप डालेंगे। और यहाँ पे अपने जो जो भी सब्जेक्ट आपको टीच करते हैं उनके साइन होंगे यहाँ पे। ओके, सेकंड टॉपिक आप जो लिख रहे हैं वो किस डेट में आपने लिखा है, किस पेज नंबर पे लिखा है, और फिर यहाँ पे साइन करवाएंगे। जैसे मेरे पास तो सब एक्स्ट्रा पड़े थे तो मैंने तो उनको रफ बना लिया है, लेकिन फिर भी आपको समझाता हूँ। यहाँ पे आप पेज नंबर डालते चले जाएंगे, है ना, एक, और फिर इधर साइड में दो, इधर तीन, ऐसे पेज नंबर डाल लेंगे तो इससे आसानी रहेगी आपको कि शुरुआत में आप पेज नंबर डाल पाएंगे। ओके, चलिए अब जैसे आपको लिखना है और यहाँ से आप शुरू कर रहे हैं, यहाँ से आपने डाला, मान लीजिए उदाहरण के तौर पर आपको स्वामी विवेकानंद के बारे में लिखना है। किनके बारे में लिखना है? स्वामी विवेकानंद के बारे में लिखना है। क्या करेंगे आप, जो आपका ये पहला फ्रंट पेज है यहाँ पे, जो मैंने यहाँ पे रफ बना दिया है, चलिए देखिए पेज ही हटा दिया। जैसे अब यहाँ पे क्या है, ये आपका पहला पेज है, तो यहाँ पे इस पेज को आपको बढ़िया डेकोरेट करना है, लिखना है कि जो भी आप स्वामी विवेकानंद जी के बारे में बताना चाह रहे हैं, जैसे स्वामी विवेकानंद जी का आप जीवन दर्शन बताना चाह रहे हैं, सबसे पहले आप जीवन परिचय ही बताएंगे उनका, तो यहाँ पे आप डालेंगे जीवन दर्शन, स्वामी विवेकानंद जी का जीवन दर्शन, ठीक है। फिर ये आगे बढ़ेंगे, जब यहाँ पे उनका जीवन दर्शन लिखना शुरू करेंगे तो यहाँ पे उनकी पिक्चर लगाएंगे। इधर इस साइड क्या करेंगे, इस साइड आप क्या करेंगे, पिक्चर लगाएंगे, ठीक है। नॉर्मली स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जिनको पता नहीं होता है, वो दोनों तरफ बढ़िया बढ़िया लिखते चले जाते हैं, ऐसा लग रहा है निबंध लिख रहे हैं। इधर भी लिखा मिलेगा, फुल भरते हैं, इधर भी पूरा लिखते हैं, इधर भी पूरा लिखते हैं, और लिखते लिखते हो जाते हैं परेशान। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। असाइनमेंट फाइल बनाने का मतलब होता है आप सिर्फ एक ही पेज पर लिखेंगे। जैसे पेज का मतलब क्या, कुछ लोग एक को ही पेज समझ लेते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आप इधर लिख रहे हैं तो इधर आप पिक्चर बनाएंगे या पिक्चर चिपकाएंगे, पेस्ट कर देंगे। मेरे जो कुछ असाइनमेंट फाइल पड़ी हुई हैं उनको देख लेना, उनसे और ज़्यादा डिटेल में समझ में आ जाएगा, वीडियो पड़े हुए हैं। और जैसे इधर है, अब आप यहाँ पे लिख रहे हैं, इधर उसकी पिक्चर पेस्ट कर देंगे। जैसे मान लीजिए, अब मैं और बता देता हूँ, यहाँ से आपने स्वामी विवेकानंद जी को लिखना शुरू किया, उनका जीवन दर्शन लिख रहे हैं, तो इधर आप स्वामी विवेकानंद, विवेकानंद की नॉर्मल पिक्चर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब जब आप उनका जीवन दर्शन हो गया, अब आप यहाँ पे शिक्षा दर्शन लिख रहे हैं, तो शिक्षा दर्शन की कोई पिक्चर तो होगी नहीं, तो स्वामी विवेकानंद से रिलेटेड बहुत सारे कोट्स उन्होंने दिए हैं, है ना, तो उनके कोट्स आप लिख सकते हैं। कैसे लिखना है, ऐसे, जैसे ऐसे करके, ऐसे साइड ऐसे लिख सकते हैं डेकोरेट करके, है ना। उठो जाग, ऐसे लिख सकते हैं ना, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक कि तुम्हें लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए, ऐसे साइड में लिख सकते हैं, है ना। यहाँ पे कुछ थोड़ा डेकोरेट कर दो, यहाँ पे थोड़ा डेकोरेट कर दो, आगे बढ़ जाओ नेक्स्ट पेज पे, यहाँ पे आपने जीवन दर्शन लिख लिया। अब स्वामी विवेकानंद से रिलेटेड आगे बढ़ते हैं, और ये देखिए ये वाला जो पेज एक साइड हमने लिखा था, दूसरी साइड को आपको फिर लिखना नहीं है। अब मान लीजिए शिक्षा के दर्श, शिक्षा से संबंधित उनके क्या विचार थे वो आप यहाँ पे लिख रहे हैं, तो फिर यहाँ पे उनका कोई बढ़िया एक कोट लिख दो, उनको तो हजारों सैकड़ों कोट्स हैं उनके द्वारा दिए गए, फिर उनका कोई कोट्स लिख दो। जरूरी नहीं है कि मैं फिलॉसफी को ही बता रहा हूं, किसी भी असाइनमेंट फाइल में आप यही करेंगे, एक ही साइड लिखना है, दूसरी साइड आपको लिखना नहीं होता है, ठीक है। फिर आगे बढ़ेंगे। अब मान लीजिए आप उनके उनसे रिलेटेड कुछ और लिख रहे हैं, है ना, तो फिर यहाँ पे फिर आप दो पेज के बाद फिर आप उनकी पिक्चर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लिख चाहे जो रहे हो, अगर आपने एक पिक्चर दे दी है फिर उसके बाद दो पेज नहीं दिए तो फिर आप उनकी पिक्चर चिपका सकते हैं या कोई कोट लिख सकते हैं। और जो यहाँ पे आप लिखेंगे, लिखने का मतलब होता है ऐसा नहीं कि यहाँ से शुरू किया और यहाँ पे ख़त्म किया। जो आप लिखेंगे बढ़िया चार चार छः छः लाइन का पैराग्राफ बना करके और बढ़िया डेकोरेट करके लिखेंगे, ठीक है। पूरा फिल नहीं करना है। असाइनमेंट फाइल में लिखना कम से कम होता है, बस उसको डेकोरेट करिए, सजा सजा दीजिए, बढ़िया देखने में बहुत अच्छी लगे, है ना। पॉइंट्स हमको देने होते हैं और कीवर्ड्स का ज़्यादा यूज करें, सॉरी की हाँ की पॉइंट्स का ज़्यादा से ज़्यादा यूज करें। जैसे कोई लाइन बढ़िया लिखी है तो उसको ऐसे बढ़िया अलग से लिख दो, ठीक है। कोई लाइन फिर हमको बढ़िया मिल गई, फिर उसको हम ऐसे अलग से बढ़िया से लिख देंगे। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर जैसे क्वेश्चंस की प्रॉब्लम है कि सर हमको क्वेश्चंस नहीं मिले कॉलेज से, कोई बात नहीं है, सब्जेक्ट तो आपको पता होगा ना कि किस सब्जेक्ट की फाइल बननी है, तो जिस सब्जेक्ट की भी फाइल बननी है वो सब्जेक्ट आपके पास हो, आप उसी से लिखना शुरू कर दो शुरुआत से, ठीक है, और आपका कंप्लीट हो जाएगा। एग्जामिनर इतना नहीं देखता है कोई भी। कॉलेज वाले आपको परेशान करें कोई दिक्कत नहीं है, कह दो सर मैंने अपने अकॉर्डिंग बना लिया है असाइनमेंट फाइल। एग्जामिनर जब देखेगा तो उसी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछेगा, ये नहीं पूछेगा कि जो, जो है कॉलेज वाले ने क्या क्वेश्चन दिए थे, तुमने क्या लिखे हैं, इससे उनको मतलब नहीं होता है। वो अपना आपका असाइनमेंट फाइल देखेंगे और उसी से रिलेटेड वो क्वेश्चन पूछते हैं। तो इस बात को आप समझ लीजिएगा। I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा कि फाइल आपको कैसे बनानी है। तो चलिए ठीक है, इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। Thank you.